नमस्कार दोस्तो टेक इलेक्टरन इस चैनल के और वीडियो में आपका श्वागत है दोस्तो आज मेरे पास आया है यह अजन्ता कमपनी का एक 7 वाट का खराब एले डिबाल्ब रिप्यारिंग के लिए जैसे कि आप देख सकते हो 7 वाट का है और एक कितना दिन पुरणा है यहां पर तो लिखा हुआ नहीं है तो फिर भी मुझे लग रहा है बहुत ही पुरणा है उसके बाद ही खराब हुआ है तो चलिए सब से पहले इस बाल्ब को बिजली में लागा कर देखते हैं क्या प्रप्रप्लेम है इसमें आखिर हमें दिखाया देता है तो यहां पर हमारा बिजली का बोड है 220 बोल्ट सिरीज बोड है ठीक है तो यहां पर मैं पावर दे दिया हूँ कैंप इस खरप बाल्ब को लगाता हूँ और देखता हूं आखिर इसे में क्या प्रॉब्लम धिद के किया मैं लगा डिया और आप यह जो वालब है नहीं जल रहा है यहां पर बीजली है कि नहीं ओई चेक कर देता। देके एक यह लाइट है इसको लगता हूँ देखिए जल रहा है लेकिन यह नहीं जल रहा है ठीक है इस वाल्ब को खोल लेता है सबसे पहले इसका जो diffuser है इस diffuser को खोलना पुरेगा और यह जनता कंपनी के है देख सकता हूँ अजनता 7W तो कोशिश करता हूँ पहले हाथों से खुल लेगी वह होती देख सकतो खुल गया यह लिवर मैं खुल रहा हूँ देख सकतो ग्लू लगा हुआ है ओके खुल गया और देख सकतो LED का मेलेडी है क्योंकि यह जो बाल्ब है 7W का ही है श्रिप तो इसलिए LED भी कम है कितना LED से है 1,2,3,4,5,6,7 साथ ही LED है एक-एक LED 1W का तो यहाँ पर मुझे लग रहा है जो LED से 9W का ही है I hope तो सब सब पहले क्या करना परेगा हमें जो यहाँ पर voltage है चेक करना परेगा कितना आ रहा है आकिर इसको चेक करना होगा यहाँ पर voltage आ रहा है कि नहीं आ रहा है अगर नहीं आ रहा है तो driver भी खराब होगा लेकिन इसका जो MCPCB भी है तो clearly दिखा दे रहा है जो MCPCB भी है फीज हो गया है देख सकते हैं इसका color को देख के पता चल रहा है देख सकते हो और यह 6V का भी हो सकता है देख सकते हो नहीं नहीं यह 9V का ही है अंदर देख सकतो 33 semiconductor यह चीज आप दिखान रखें देख सकते clearly दिखा दे रहा है एक डू तीन ठीक है तो इसका मतलब यहां पर जो LED से 9V का ही है और 7 है उसी साब से 63V का के देख सकता है pri 20 में लागा लेता है उपको कि यह पर नहीं चुना है इसमें और नहीं चुना है ईए उसके बाद मैं माल्तिमिटर लेता हूँ माल्तिमिटर को हमें 200 बॉल्ट 20 section करना है क्योंकि यहां पर 100 वोल्ट के आसपास आ सकता है तो देखते हैं बीसी वोल्ट जाएगा लेकिन अपने ही चुना है यह नौ ना इसे लेटेट पाट्स अप्लाई है देख सकतो 136 वोल्ट आ रहा है दोस्तो अरे यार देख सकतो सोट करने से यहां पर आग निकलता है 125 वोल्ट दिखा रहा है ओपन सर्किट में तो इसका मतलब हम यहां पर 81 वोल्ट का या 100 वोल्ट का भी MCPCB का यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो मेरे पास तो 9 वाट का MCPCB है यह 7 वाट का वाल्ब को 9 वाट का वाल्ब बना देंगे क्या यह पॉसिबल है तो देखता हूं अगर यहां पर 9 वाट का MCPCB को लगाने के बाद सेम बोल्ट है जा रहा है तो 9 वाट का बन सकता है तो चीले देखते हैं अफिर बन पाता है कि नहीं है तो सबसे पहले यहां पर से जो यह क्योंड़ अन्सी पीसीव है इसको खोल लेते हैं नहीं दोनों इसको मैं खोल लेता हूं एक श्क्रू दूसरा इससे को दोनों स्कूइश को खोल लिया ओके उसके बाद इससे आम से PCV को disconnect कर लेता हूं, देख सकतो यहां पर, यह वाइट कलर का वह एर है, दिखाए देरा है, यह positive है, positive में लगा हुआ है, देख सकतो plus में, black negative में, तो यहां पर से disorder कर लेंगे, दोनों वह एर को, ओके, negative को कर दिया, positive को भी कर दिया, ओके, तो उसके बाद इस PCV को यहां पर से हटा लेंगे, एक नुकीला इसकी डबर लेंगे, इस तरह से उठा लेंगे, असानी से उठ जाएगा है, देख सकतो, बैक साइड में thermal grease या thermal compound लगा हुआ था, इसको फेक देंगे, इसको इस्तिमाल करना आप नहीं चलेगा, कि यह बहुत ही प्रणा है, इसको पूरा ही फेकना ब्यातर होगा, तो जैसे कि आप लोगों ने देख लिया, यहां पर 100V से उपर ही आ रहा था, BC, तो यहां पर हम 9W का MCPCB यूज़ कर सकते हूं, तो सभी valve में ऐसा आप नहीं कर सकते हो, लेकिन देख सकतो, यह आजंडा company है, इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, तो देखता हूं, पहले 9W का MCPCB ले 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 था हूं, उसके बद दिखाता हूं, और यह कितना वोल्ट का है, देख सकते हूं, यह 9W का तो है, लेकिन कितना वोल्ट का है यह, यहां पर 9 SMT LED है, और एक एक 9 वोल्ट का है, तो यह 81 वोल्ट का है, लेकिन वहां पर जो MCPCB लगा हूआ था, वो 63 वोल्ट का था, only, तो यहां पर यह 9 वोल्ट का लागे दिखा बिता हूं अब लोगों एक कॉन्फरम मुझे लग रहा है जले गाई तो बैक साइड में हमें थर्मल ग्रीज लगाना परेगा तो एरे थर्मल पेस, थर्मल कॉंपाउंट छोटा सा डबे में रखा है थोरा थोरा निकाल के बैक साइड में लगा लंगा पहले इसको लगाना ज़ूरी है ताकि हमारा एलेडी है कूल रहेगा थोरा सा ठाहिए हैं तो उसके बाद हमें जो अजन्ता कंपनी का 7W का पालव है उसमें 9W का MCPCB को लगाना है उसके बाद यह पर मैं बीटा देता हूं पहले ओकेई और दोनों स्कुरूस को पहले कस लेता हूं मैं तक यह इधर उदर ना हिले ठीक है कस लेता हूं पहले कि दोनों स्कुरूस को पहले थोड़ा से कम करेंगे इसके बाद कर देंगे क्योंकि हमारा जो यह MCPCB है इसका साइज थोड़ा से छोटा है तो इस बार टाइट कर देता हूं अच्छा से टाइट करना है बहुत ही ज्यादा टाइट नहीं करना है कि यह तूठी जाए यार इसका जो थ्रेड है इस क्रूस को कट जाए कि जितना सेयसे के उतना कसना है तूठी कास दिया ठीक है तो उसके बाद मैं सुल्डर कर देता हूं यह पर जो verylikehow रहे हम उसको प्लास में इधर plus इर Rain में घ्ला कर मैंनस पे शोल्डर कर देता हूं थोरा सामय वोल्डरिंग पेस्ट लगा देता हूं ओके पॉइंट्स पे थोरा थोरा शोल्डरिंग पेस्ट उसके बाद सोल्डर वैर लेंगे और शोल्डर कर देंगे लमसी पीचीवी में थोरा थोरा शोल्डर लगा लगी उसके बाद वायर को लाँ लेंगे ब्लास में होइट कर अब दूर को उसके बाद हम कारेंट भी चेक करेंगे यह बोल्टेज वो को चेक करने से भी पता चल जाएगा पॉजेटिव को लगा दिया नेगटिव को लगा दिया नेगटिव को लगा दिया दख सकते हूं हमारा जो बाल रहे और रीपेयर हो चुका है होप्फुली तो चलिए एक बार बीजली में लाकर देखता हूं जलता है कि नहीं इसके बाद मैं कारेंट को भी वोल्टेज को भी चेकर करके दिखानेगा ठीक है यहां पर अल्डेडी 220 बॉल्ट है यहां पर लगाता हूं तो पर्फेक्ली हमारा जो बाल है रीपेयर हो गया है बहुत स्म तो उस 81 बॉल्ट से थोड़ा कम ही आ सकता है कि यह 7 वाट का ड्राइवर है तो देखते हैं माल्टिमेटर में चेक करेंगे उसके बाद कारेंट को भी चेक करेंगे अगर बॉल्टेज कम हो रहा है तो ज़्यादा दिन लास्टिंग करेंगा और इसमें प्रप्लेम नहीं है तो देखता हूं कितना वोल्ट आ रहा है तो यहां पर मैं पहले थोड़ा सा इस तरह से पुकल लेता हूं और इसके बाद माल्टिमेटर को लगा लेता हूं क्योंकि हम इसको जलाने के बाद आखा में चूपता है तो दिखें नहीं देता है अब मीटर में वोल्टेज देखना 81 वोल्ट से कम ही होगा सॉरी गाइस थोड़ा सा ज्यादा गुमाना परेगा तो इसको यह गुमा लेता हूं इदर वोल्टेज देखना ओके देख सकते हो 79.6 वोल्ट तो परफेक्ट है बिल्कुल परफेक्ट है परफेक्ट वोल्टेज आ रहा है दो वोल्ट कम हो रहा है तो कोई प्रबलम नहीं और जो कारंट है वो कम हो रहा है देख सकते हूं जो कारेंट है डेफिनेटली हो कम आ रहा है थोड़ा से तो फिर भी यह ज्यादा ही वाट का बन गया तो परफेक्टली यह बहुत दिन लस्टिंग करेगा अब ठीक है एक पर करेंट को भी चेक करें कि दिखा देता हम आप लोगों को जैसे कि आप लोगों में बताया तो कारेंट को चेक करने के लिए पहले एक वाट को डिसकानेट करना परेगा यह बर से कोई भी एक वाट को डिसकानेट कर सकतो कर दिया ठीक है तो इसके बाद बीजनी में लगा देंगे भीजनी में लगाने के बाद हमें माल्टिम्टर का शेट करना है दूसरा माल्टिम्टर लेता हूँ एक तो ये माल्टिम्टर ले लिया हूँ तो इसको मैं शेट करूँगा 200 यहां पर अगर 9W का है तो 100 MPA आता है 7W का है कम आएगा तो अगर लगबग 100 के आसपास आ रहा है तो यह 9W का बन गया तो एक वेर को इस तरह इधर लाएंगे एक वेर जिस वेर को discount किया और दूसरा वेर को लाएंगे MCPCB में और देखें कि कितना आ रहा है देख सकतो 92.something milliampire आ रहा है अब मीटर में देखिए 92.something milliampire आ रहा है तो उस हिसाब से अगर calculation करता हूँ थोरा सा मैं calculation कर लेता हूँ तो देख सकते हो दोस्तों यहां पर तो मैं 9 watt का mcpcb लगा दिया लेकिन जो output है देख सकतो जैसे कि मैं आप लोग को measure करके दिखाया देख सकतो 79.something volt आ रहा है यहां पर mcpcb का लगाने के बाद और जो current है 0.092 milliampire तो उस हिसाब से अगर calculation करता हूँ देख सकतो 7.26 watt का यह bulb बनता है तो यह 9 watt का तो नहीं बना 7.something watt का बना थोड़ा सा ज्यादा watt का बना थीक है calculation के हिसाब से तो इस हिसाब से जो बालव है हमारा बहुत दिन लस्टिंग करना चाहिए तो कि जो mcpcb led से खराब तो नहीं होगा लेकिन driver खराब होगा की नहीं इसमें मैं थोड़ा से doubt में हूँ लेकिन इस तरह से तो मैं बहुत दिन से इस्तिमाल कर रहा हूँ खराब नहीं होता है तो यह agenda company में मुझे उतना बरोजा नहीं है कितना दिन चलेगा लेकिन emails company में तो बहुत दिन लस्टिंग करता है ठीक है तो दोस्तो आपको वीडियो कैसे लगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों को सेर करें और इस चनल को सब्सक्राइब करें इस तरह का वीडियो आगे भी देखने के लिए वीडियो देखने के लिए वीडियो देखने लिए बहुत बहुत दन्यवाद झाल झाल झाल